Hello friends, welcome to wise Gyan. आज हम लोग CENTRAL MOTOR VEHICLES RULES 1989 को स्टार्ट किए हैं। इसमें Chapter-1 PRELIMINARY को देखेंगे, जो भी परिभाषा है यहाँ पे, जो भी चीज़ें हैं यहाँ पे, बेसिक चीज़ें वो यहाँ पे हम लोग देखेंगे। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। रूल्स नंबर 1 जो है शॉर्ट टाइटल एंड कमेंसमेंट के बारे में बात कही गई है कि ये रूल्स कब से लागू हुआ था, इसके टाइटल क्या है, शॉर्ट टाइटल। तो ये जो इसका शॉर्ट टाइटल है the CENTRAL MOTOR VEHICLES RULES 1989, और ये फर्स्ट डे ऑफ जुलाई 1989 से लागू हुआ था। ओके, मीन्स 1 जुलाई 1989 से ये पूरे देश में लागू हुआ था। जो एग्रीकल्चरल ट्रैक्टर होते हैं वो मैकेनिकली प्रोपेल्ड 4 व्हील व्हीकल्स होते हैं। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं 4 व्हील व्हीकल्स हैं। ओके, 2 एक्सल लगा हुआ है। ट्रांसपोर्ट एग्रीकल्चरल मटेरियल, जो भी एग्रीकल्चरल मटेरियल होते हैं उसको ट्रांसपोर्ट करने के लिए यूज किया जाता है एग्रीकल्चरल जो ट्रैक्टर होते हैं। ओके, जो नेक्स्ट डेफिनेशन है एग्रीकल्चरल ट्रेलर का, तो ये क्या होता है, ये कपल्ड होता है एग्रीकल्चरल ट्रैक्टर के साथ। ये जो ट्रैक्टर है इसके साथ जो पीछे में आपको देखे होंगे एग्रीकल्चरल जो ट्रैक्टर ट्रेलर्स होते हैं वो कपल्ड होते हैं इस ट्रैक्टर के पीछे में। Okay, by the means of 2 hooks. Okay, used for transporting agricultural material. इसमें क्या होता है, एग्रीकल्चरल मटेरियल्स का यूज किया जाता है, इसको ढोने के लिए यूज किया जाता है, एग्रीकल्चरल मटेरियल के ढोने के लिए। और ट्रेलर जनरली होता है लेफ्ट अनकवर्ड, जैसे आप देख सकते हैं अनकवर्ड है। ओके, विथ सिंगल या डबल एक्सल कंस्ट्रक्शन। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे सिंगल एक्सल कंस्ट्रक्शन का ये ट्रेलर है। कहीं कहीं पे आप देखे होंगे दो दो एक्सल होता है, यहाँ पे भी दो व्हील लगे रहते हैं एक और एक्सल में। तो ये दो, ये यहाँ पे तो सिंगल एक्सल ट्रेलर है, कहीं कहीं पे दो एक्सल ट्रेलर भी होते हैं। नेक्स्ट जो हमारा है कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट व्हीकल्स, मींस की जो रबर टायर भी हो सकते हैं या उसमें एयर के साथ हो सकते हैं। ओके, स्टील वाले हो सकते हैं, ड्रम व्हील हो सकते हैं। तो इसमें कौन कौन से, जैसे लोडर होता है, ये सब की चीज़ जो भी कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट व्हीकल्स हम अभी आगे डिस्कस करेंगे। इसमें मेनली जो है स्पीड नॉट एक्सीडिंग 50 किलोमीटर पर आवर, इसका स्पीड है 50 किलोमीटर से ज़्यादा नहीं एक्सीड होना चाहिए। और adapted for use in any enclosed premises, means जो भी इनक्लोज्ड होते हैं, जैसे इंडस्ट्री हुआ, फैक्ट्री हुआ, उसके अंदर इनक्लोज्ड में ये कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट व्हीकल्स का यूज होता है। Okay, not equipped to travel on public road on their own power, means कि आपको अगर, अगर कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट व्हीकल्स है तो आप इसे अपने पावर से आप पब्लिक रोड पे नहीं चला सकते हैं, इसके लिए आपको परमिशन लेना होगा। ओके, जो भी चीज़ें हैं कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट व्हीकल्स में, जैसे एग्जीक्यूटर है तो ये इसको एग्जीबिटर कहते हैं, लोडर, आप लोग ये सब जानते हैं, फिर भी मैं एक फिगर से आप लोगों को बताना चाह रहा हूँ ताकि आपको एक विजुअलाइजेशन हो। ओके, बैक हुक जो होते हैं, ये कॉम्पैक्ट रोलर, ओके, जो कि रोड कंस्ट्रक्शन में यूज होता है, डंपर, इसमें गिट्टी बालू ये सब चीज़ें ढोया जाता है। ओके, मोटर ग्रेडर जो कि मिट्टी को आपको मीन्स प्लेन करने के लिए यूज किया जाता है। जो मोबाइल क्रेन है, ओके, ये भी कंस्ट्रक्शन में यूज किया जाता है। डोजर जो है, ओके, डोजर, फॉर्कलिफ्ट ट्रक, ये फॉर्कलिफ्ट ट्रक है जो कि इंडस्ट्री में यूज किया जाता है, जैसे कोई बक्सा हो गया, बैग हो गया, कोई कार्टून हो गया, तो ये जो यहाँ पे जो फॉर्क जैसे, जैसे चम्मच के जैसे फॉर्क जो कांटे वाले चम्मच होते हैं उस तरह से ये निकले हुए हैं, इसी पे रख के ढोया जाता है। ओके, ये सब इंडस्ट्री में यूज किया जाता है। जैसे ये जो है सेल्फ, सेल्फ जो रोटेटिंग कंक्रीट मिक्सर है, ओके, ये चीज़ें भी आप लोगों ने देखा होगा। ये सब जो भी चीज़ें हैं, ये सब चीज़ें आते हैं कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट व्हीकल्स में। ओके, आपको ये सारे Pdf आपको wisegyan पे आपको अवेलेबल होंगे। wisegyan आप गूगल पे सर्च कीजिएगा wisegyan 1, तो आपको वहाँ पे मिल जाएगा, सारे Pdf वहाँ पे अवेलेबल है। ओके, नेक्स्ट जो हमारा है फाइनेंसर। फाइनेंसर जो इसका डेफिनेशन है कि जो भी जैसे आपने व्हीकल्स लिया, उसमें कोई एग्रीमेंट हुआ, आपको वो फाइनेंस किया, तो ये सब चीज़ें आप फाइनेंसर में आते हैं, वो फाइनेंसर होते हैं। ओके, वो भी एज ए रजिस्टर्ड होते हैं, उसमें जैसे आरसी हुआ उसमें भी मेंशन होता है फाइनेंसर का नाम। ओके, फॉर्म होता है, forms means form appended to these rules, means form जो हुए, फॉर्म में होते हैं कि जो भी रूल्स है यहाँ पे, जहाँ भी फॉर्म मेंशन होगा तो वहाँ पे ये फॉर्म के बारे में बोला है कि जो भी अपेंडेंट फॉर्म है उसके बारे में ये बातें करिए। सेक्शन मीन्स जो section of the act means motor vehicle act 1988 के जो सेक्शन है उसके बारे में बात करिए। ट्रेड सर्टिफिकेट का मीन्स जो भी बातें होंगी कि जो रजिस्टरिंग अथॉरिटी है, रूल्स नंबर 35 में हम लोग जब पढ़ेंगे ट्रेड सर्टिफिकेट मीन्स कि ट्रेड सर्टिफिकेट उसे लेना होता है, जैसे कोई दुकान मीन्स कि डीलर लिए हुए व्हीकल्स का, व्हीकल्स को बेचता है तो उसे ट्रेड सर्टिफिकेट की ज़रूरत होती है, उसे व्हीकल्स का रजिस्ट्रेशन करने की ज़रूरत नहीं होती है, उसके पास ट्रेड सर्टिफिकेट होता है। ओके, तो वो उसके माध्यम से अपने व्हीकल्स को विदाउट रजिस्ट्रेशन वो अपने पास रखता है और फिर उसे बेचता है, तो वो ट्रेड सर्टिफिकेट डीलर जो व्हीकल्स का काम करते हैं बेचने का, वो उसे मिलता है। हम लोग पढ़ेंगे रूल्स नंबर 35 में। Okay, non transport vehicle means a motor vehicle which is not a transport vehicle. ये CENTRAL MOTOR VEHICLES RULES में बस इतना ही डेफिनेशन है नॉन ट्रांसपोर्ट व्हीकल का कि जो ट्रांसपोर्ट व्हीकल नहीं है उसे नॉन ट्रांसपोर्ट व्हीकल कहेंगे। लेकिन इसे क्लियर नहीं होगा तो मैंने यहाँ पे कुछ चीज़ें ऐड किया ताकि आप लोगों को समझ में आए कि ट्रांसपोर्ट व्हीकल और नॉन ट्रांसपोर्ट व्हीकल में क्या अंतर होता है। जो भी जैसे बेसिकली जो भी मोटरसाइकिल हुए या साइड कार हुए, कैरिंग गुड्स हुए, मतलब कि मोटरसाइकिल विथ साइड कार है और वो गुड्स को यूज ढोने का काम कर रहे हैं तो उसे ट्रांसपोर्ट व्हीकल में करेंगे। ओके, लेकिन जो मोटरसाइकिल है विदाउट साइड कार है और वो पर्सनल यूज करने के लिए यूज करें तो वो नॉन ट्रांसपोर्ट व्हीकल है। ओके, इस तरह से आप समझ सकते हैं। जैसे मोटरसाइकिल विथ ट्रेलर, ये आपको ट्रांसपोर्ट व्हीकल होगा। ओके, इसमें अगर विदाउट ट्रेलर है तो वो आपका नॉन ट्रांसपोर्ट व्हीकल होगा। को भी नॉन ट्रांसपोर्ट व्हीकल को व्हीकल में कहते हैं, काउंट करते हैं। ओके, इनवैलिड कैरेज को अब एडेप्टेबल कैरेज के नाम से जाना जाता है। ओके, इसे अमेंडमेंट कर दिया गया है 2019 के अमेंडमेंट में। ओके, तो ये जैसे लग्जरी कैब हुए, ये ट्रांसपोर्ट व्हीकल होंगे। जो थ्री व्हील व्हीकल्स है जो पर्सनल यूज के लिए, जो भी पर्सनल यूज के लिए यूज होंगे वो नॉन ट्रांसपोर्ट व्हीकल होंगे। जो आप अगर किसी को आप कॉमर्शियल यूज करने के लिए यूज कर रहे हैं कोई भी व्हीकल तो वो ट्रांसपोर्ट व्हीकल में होंगे। Okay, power tiller and tractor using public road, ये सब ट्रांसपोर्ट व्हीकल में आएंगे। जैसे व्हीकल है या ट्रेलर है fitted with equipment like rig, generator, compressor, तो ये सब नॉन ट्रांसपोर्ट व्हीकल आएंगे। ओके, जैसे पब्लिक रोड में कुछ आप ढोने के लिए यूज कर रहे हैं तो वो ट्रांसपोर्ट व्हीकल होगा, लेकिन कोई ट्रैक्टर है, व्हीकल है, उसमें रिग लगा हुआ है, ड्रिलिंग के लिए कुछ ऑपरेशन के लिए उसमें फिटेड है कोई इक्विपमेंट, तो वो सब नॉन ट्रांसपोर्ट व्हीकल होंगे। ओके, ये सब चीज़ें हुए। जैसे आप इसमें समझ सकते हैं, जैसे एम्बुलेंसेस हुए, एनिमल एम्बुलेंस हुए, okay, trailer, cash vans, okay, omnibus, ये सब चीज़ें आपके ट्रांसपोर्ट व्हीकल में आएंगे। Construction equipment vehicle as defined in, ये सब चीज़ें ट्रांसपोर्ट व्हीकल में नहीं आते हैं, नॉन ट्रांसपोर्ट व्हीकल में आते हैं। ओके, ये हमने एक्स्ट्रा ऐड किया है कि आपको समझ में आए कि ये जो ट्रांसपोर्ट व्हीकल और नॉन ट्रांसपोर्ट व्हीकल में क्या डिफरेंस है। ओके, नेक्स्ट जो हमारा है कुछ कैटेगरी यहाँ पे डिफाइन है कि किस कैटेगरी में कौन सा व्हीकल्स आएंगे, किस तरह के व्हीकल आएंगे, उसके क्या कंडीशन होंगे, वो चीज़ें यहाँ पे मेंशन है। जैसे कैटेगरी एल वन है, इसमें क्या होता है कि maximum design speed not exceeding 45 kilometre per hour, means कि जो स्पीड होता है उसका 45 किलोमीटर पर आवर से एक्सीड नहीं होना चाहिए और इंजन का कैपेसिटी 50 सीसी से कम होना चाहिए। ओके, इस तरह के क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि engine capacity not exceeding 50 CC and speed is not exceeding 45 kilometre per hour, then in in which category it fall, तो ये एल वन कैटेगरी में आएगा। ओके, एल टू कैटेगरी में क्या होगा कि maximum design speed exceeding 45 kilometre, means 45 kilometre per hour से ज़्यादा स्पीड होगा और इंजन जो कैपेसिटी होगा एक्सीड करेगा 50 सीसी से। ओके, 50 सीसी से ज़्यादा होगा और 45 किलोमीटर पर आवर से ज़्यादा एक्सीड करेगा तो वो एल टू कैटेगरी में आता है। जो हम लोग जनरल बाइक यूज करते हैं तो एल टू में बहुत सारे जन बहुत सारे व्हीकल्स आ जाएंगे। ओके, एम जो हुए, जो कैटेगरी एम हुए, vehicle with at least 4 wheels and use for the carriage of passengers and their luggage. Means कि जो व्हीकल्स 4 चक्के के हैं और जो कैरी करते हैं पैसेंजर या लगेज को, तो वो एम कैटेगरी में आते हैं। तो एम कैटेगरी में भी बहुत सारे इसमें ग्रुप आ जाएंगे व्हीकल्स के। एम वन जो होते हैं कैटेगरी, इसमें ये एम का ही पार्ट है एम वन। तो एम वन में तो आपके 4 व्हीकल्स तो होंगे ही, 4 व्हील्स तो होंगे ही। ओके, तो उसमें जो कंडीशन क्या होता है कि no more than 8 seats in addition to driver seat, means कि ड्राइवर सीट को जोड़कर एट सीट, आठ सीट, उस 8 सीट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। ओके, ये कंडीशन है एम वन का। कैटेगरी एम टू, इसमें क्या होता है कि more than 8 seats in addition to the driver seat, means driver seat को जोड़कर 8 सीट से ज़्यादा होना चाहिए और मैक्सिमम एक्सीडिंग जो मैक्सिमम मास होना चाहिए वो 5 टन से एक्सीड नहीं करना चाहिए। ओके, 5 टन तक मान्य होगा, एम टू के कैटेगरी में आएगा, वो एम टू कैटेगरी में आएगा। एम थ्री कैटेगरी में क्या होगा कि 8 सीट ड्राइवर के जो सीट होते हैं उसको जोड़कर 8 सीट से ज़्यादा होना चाहिए और उसका मास 5 टन से भी एक्सीड कर जाएगा तो वो कैटेगरी एम थ्री में आएगा। कैटेगरी एन में क्या होगा, एटलीस्ट 4 व्हील्स, मीन्स कम से कम 4 व्हील्स होना चाहिए, उससे ज़्यादा भी होगा तो भी कोई दिक्कत नहीं है, वो कैटेगरी एन में, एन वन में ही आएगा। Use for the carriage of goods, means goods को कैरी करने के लिए यूज किया जाता है। Category N one maximum mass not exceeding 3.5 ton, okay, 3.5 ton से एक्सीड नहीं करना चाहिए। Use for carriage of goods, ये गुड्स के लिए यूज किया जाता है। जैसे यहाँ पे एम वन में क्या था, यहाँ पे पैसेंजर और उसके लगेज के यूज करने के लिए किया जाता है, लेकिन यहाँ पे जैसे ये आप ये जो 3.5 टन जैसे बोला, ये जैसे पिकअप होते हैं, जो भी महिंद्रा के पिकअप होते हैं वो 3 टन का कैरी करते हैं, तो वो सब चीज़ें आएंगे एन वन में, क्योंकि उसमें 4 व्हील्स होते हैं, एटलीस्ट 4 व्हील्स होते हैं और उसका 3 टन से कम, 3 टन होते हैं मैक्सिमम, तो ये इसको फॉलो कर रहा है और गुड्स के लिए वो यूज होता है, तो ये एन वन कैटेगरी में आएंगे। ओके, एन टू कैटेगरी में क्या होंगे, maximum mass exceeding 3.5 ton, okay, but not exceeding 12 ton, means 3.5 ton से ज़्यादा और 12 टन से कम अगर आता है तो इस रेंज में जो भी व्हीकल्स आएंगे वो एन टू कैटेगरी में होंगे, जो व्हीकल्स गुड्स को कैरी करते हैं। ओके, एन थ्री में क्या आएंगे, maximum mass exceeding 12 ton, means twelve ton, 12 ton से ज़्यादा अगर कोई करता है, ओके, और कैरेज ऑफ गुड्स, गुड्स को कैरी करने के लिए यूज किया जाता है तो वो एन थ्री कैटेगरी में आएगा। ओके, तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान में रखना है। स्मार्ट कार्ड, स्मार्ट कार्ड का क्या डेफिनेशन है कि जो भी स्टोर करता है डाटा को और जो कमांड्स देते हैं उसको एग्जीक्यूट करता है तो वो स्मार्ट कार्ड होता है। उसमें माइक्रो प्रोसेसर चिप रहते हैं लगे होते हैं, जैसे आप लोग देखे होंगे आपका जो एटीएम कार्ड होता है, ओके, तो वो सब चीज़ें, और उस एटीएम को स्मार्ट कार्ड में ही आप गिन, गिन, समझ सकते हैं उसको। और जो इसका जो साइज होता है, इसका स्पेसिफिकेशन होता है वो सेवन आई ई एस या आई एस ओ के सेवन एट वन सिक्स के स्पेसिफिकेशन से मैच करना चाहिए। बैटरी ऑपरेटेड व्हीकल्स वो होंगे जो भी exclusively by an electric motor whose traction energy is supplied exclusively by the battery installed in the vehicle. Means कि बैटरी के द्वारा ही उसके जो पावर मिलते हैं वो बैटरी से मिलेगा, तो वो बैटरी ऑपरेटेड व्हीकल्स कहलाएंगे। ओके, लेकिन इसमें कुछ कंडीशन है कि अगर वो व्हीकल वो motor vehicle नहीं कहलाएंगे जब उसका कोई 30 minutes of power of the motor is less than 0.25 kilowatt. Means कि किसी अगर पावर जो व्हीकल्स है उसका पावर 30 मिनट में 0.25 किलोवाट यूज होता है, ओके, लेस देन 0.25 किलोवाट, तो वो motor vehicle में काउंट नहीं होते हैं। ओके, और अगर ये और ये दोनों कंडीशन अगर फॉलो होगा और 25 किलोमीटर पर आवर से उसका स्पीड एक्सीड नहीं करता है, okay, less than 25 kilometre means 25 kilometre से कम अगर स्पीड होता है और 0.25 किलोवाट उसका 30 मिनट में पावर कंजप्शन होता है, तो वो व्हीकल्स motor vehicles के में नहीं आएंगे। ओके, नेक्स्ट जो हमारा है पावर टीलर। पावर टीलर कौन जैसे व्हीकल्स होते हैं जो भी एग्रीकल्चरल के लिए यूज किए जाते हैं, ओके, और जो जैसे खरपतवार को हटवाने हटाने के लिए आप लोगों ने देखा होगा, ओके, खरपतवार को हटाने के लिए यूज किया जाता है पावर टीलर को। ओके, इसका जो स्पीड होगा वो 22 किलोमीटर पर आवर से एक्सीड नहीं करना चाहिए। और जो इसका ट्रेलर है उसमें जो ट्रेलर्स लगे रहते हैं उस वो उसका एक्सीड नहीं होना चाहिए 1.5 टन से, उसका जो कैपेसिटी है। ओके, ये चीज़ें थी जो सारे डेफिनेशंस को हमने कवर किया है central motor vehicles rules 1989 को। ओके, ये सब चीज़ें आपको Pdf आपको अवेलेबल हो जाएंगे जो हमने बताया wisegyan 1 पे। ओके, आप लोग इस वीडियो को आपको अच्छा लग रहा है तो आप ज़रूर इसे लाइक करें ताकि हमें भी मोटिवेशन मिले आगे की वीडियो बनाने के लिए। Thanks for watching.